आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम अकेडमी पर जहां पर आप सभी को भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए PhD नाटिफिकेशन के ऊपर इन्फार्मिशन मिलता रहता है तो आज हम बात करने वाल है NTA की तरफ से आए हुए एक नौटिफिकेशन के ऊपर जिजो नौटिफिकेशन है वो 13 सितंबर को NTA की आफिसल वेफसाइट पर रिलिस किया गया था जिसमें इन्हों ने जो PhD इंटेंस टेस्ट कराया जा रहा है इसमें तकरीबन तीन से चार अपडेट की तरफ से तरफ से किया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्टेंशन आफ डेट आफ रिस्टेशन इन्रिस्पेक्ट आफ प्याजडी इंट्रेंस टेस्ट तो हम चल यह क्योंकि गाइस NTA की तरफ से जो प्याजडी इंट्रेंस टेश्ट कराया जा रहा है CUAT के माध्यम से इसमें तकरीबन तीन से चार अपडेट आ चुके हैं अभी तक इससे पहले इन्होंने ब्याच्चू से जो 6-7 सब्जेक्ट बढ़ाये गए थे प्याजडी इंट्रेंस टेस्ट के लिए उसके लिए नाटिफिकेशन आया हुआ था फिर इसका जो लाजडेट बढ़ाया गया था 15 सितंबर तक उसके लिए यहाँ पर अप्लिकेशन आप 9 बजे तक आप लोगों के लिए इसका जो रिश्टेशन पोर्टल है वो उपन रहेगा और इसका जो फीश ट्रांजेक्शन का जो डिट है वो भी 15 सितंबर से बढ़ाकर 22 सितंबर का डिट कर दिया गया है तो अब 22 सितंबर तक आप इसके फार्म को फिलब कर सकते हैं यहाँ पर करेक्शन का जो आप लोगों को टाइमिंग दिया गया था पहले 16 सितंबर से 17 सितंबर के बीच में इसे भी अब बढ़ाकर 23 सितंबर से 24 सितंबर के बीच में कर दिया गया है तो अगर आप भी छुट छुट गये थे इस फार्म को फिलब करने के लिए या फिर इस डेट के खतम हो जाने की वज़े से आप फार्म फिलब नहीं कर पाए थे तो अब NTA ने आप लोगों को एक रियायत दिया हुआ है एक बिष्ट चांस दिया हुआ है इस फार्म को फिलब करने के लिए कि ये जो आप्लिकेशन आया हुआ था NTA की तरफ से इसमें चार से Central University के लिए अप्लिकेशन मांगा जा रहा है CUET के माद्यम से ये एक्जाम कराया जा रहा है तो अब आप 22 सितमबर तक इस फार्म को फिलब कर सकते हैं तो इस तरीके के और भी informative वीडियो पाने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सस्क्राइब कर ले जहां पर आप लोगों को इस नए वीडियो पे नए information के साथ तब तक के लिए thank you so much